हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel mobile Wala zone. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम किस तरीके से boAt Wave Beat Call smart watch को हम अपने स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, किस तरीके से इस स्मार्ट वॉच का जो है फुल सेटअप कर सकते हैं। मतलब दोस्तों अगर आप लोगों के पास जो है ये वाला स्मार्ट वॉच है, जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये बोट कंपनी का स्मार्ट वॉच है और इसका जो मॉडल है दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो boAt Wave Beat Call model इसका है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे। दोस्तों अगर आप लोगों के पास भी ये वाला स्मार्ट वॉच है और आप भी अपने स्मार्ट वॉच को फ़ोन के साथ कनेक्ट करना चाहते हो, इसका पूरा फंक्शन यूज़ करना से चाहते हो, इसका कौन सा एप्लीकेशन है, मतलब फुल गाइड आप लोगों को चाहिए इस स्मार्ट वॉच से रिलेटेड, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आप लोगों को यही बताया कि किस तरीके से आप लोग जो है अच्छे तरीके से आप अपने स्मार्टफोन के साथ जो है अपने वॉच को कनेक्ट कर सकते हो, कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे वॉलपेपर सेट कर सकते हो। टोटल जानकारी दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी के साथ आप लोगों को देने वाला हूँ। तो अगर आप लोगों को कुछ भी चीज़ सीखना है तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो पर लाइक जरूर कर देना। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा हम यहाँ पे आपका समय नहीं लेते हैं। उससे पहले दोस्तों आप मैं ये कमेंट करके जरूर बता देना कि आपका ये जो बोट वेव कॉल जो स्मार्ट वॉच है वो आपने कितना में खरीदा है, ठीक है, आप जो है कमेंट करके हमें जरूर बता देना। स्मार्ट वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग अपने स्मार्ट वॉच को निकालेंगे, ठीक है। स्मार्ट वॉच को लेने के बाद ये वाला बटन को एक बार प्रेस करेंगे, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग आ जाएंगे डायरेक्ट सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग नीचे फिर से स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग आ जाएंगे डाउनलोड ऐप जो लिखा हुआ है इस पर, तो इस पर हम लोग यहाँ पे टैप करेंगे। जैसे हम इस पर टैप करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्यूआर कोड निकल के हम लोग के सामने आ जाता है। तो अभी दोस्तों आ जाना आपके आपके मोबाइल में। मोबाइल में आने के बाद दोस्तों आप लोगों को सर्च करना है गूगल, ठीक है। सिंपल से दोस्तों आप लोगों को गूगल सर्च करना है और गूगल सर्च के इस तरीके से आप लोगों को जो है टैप करना है। जैसे आप टैप करोगे तो दोस्तों ऊपर में यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में आएगा। तो ये जो कैमरा वाला ऑप्शन है इस पर टैप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपका जो क्यूआर का जो ऑप्शन है स्कैन करने का वो ओपन हो जाएगा। तो अभी इस क्यूआर को हम यहाँ से वॉच का जो क्यूआर है इसको यहाँ पे दोस्तों हम लोग फिर से जो है स्कैन करेंगे, ठीक है। तो मैं फिर से क्यूआर को निकाल लेता हूँ। अभी दोस्तों हम यहाँ पे ये जो क्यूआर है दोस्तों इसको हम यहाँ पे इसको स्कैन करेंगे और यहाँ पे एक लिंक हमारा जनरेट होगा। मैं आप लोगों को यहाँ पे अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देख सकते हो क्यूआर हमारा आ चुका है, हम यहाँ पे स्कैन करते हैं, एक लिंक यहाँ पे बन रहा है। तो इस लिंक पे हम लोग इस तरीके से जो है टैप कर देंगे। जैसे हम इस पर टैप करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे अभी आप देखना कि हमारा जो है प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट कर देगा। और फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक एप्लीकेशन हमारे पास आ चुका है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बोट क्रेस्ट। तो जस्ट आप लोगों को दोस्तों इसको जो है इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे आप स्कैन करोगे तो ऑटोमेटिक गूगल प्ले स्टोर पर आ जाओगे और इस एप्लीकेशन को आप लोग को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है और इसी से कनेक्ट करना है, ठीक है। तो इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ पहले। अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये हमारा यहाँ पे एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। तो सिंपल से हम यहाँ पे इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को सेटअप करना पड़ेगा, कैसे क्या करना है वीडियो को पूरा देखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपल से गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर वगैरह आ जाएगा, तो सिंपल से यहाँ पे इस पर कट पे कर देना। और दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोगों के पास मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आप लोग सिंपल से इस पर क्लिक करके जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू पे यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और ओटीपी से दोस्तों यहाँ पे आप लोग डालोगे तो यहाँ पे कंटिन्यू टू पेयरिंग का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो जस्ट आप लोग इस पर टैप कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारा ऑप्शन से आएगा। तो अभी यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है ग्रैंड परमिशन, ये जो है इस पर इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, तो सभी परमिशन को आप लोगों को यहाँ पे अलाउ कर देना। अलाउ करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारा ऑप्शन आएगा। अभी दोस्तों मेन यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप अब आप लोगों को सर्च करना पड़ेगा वो जो भी आपका स्मार्ट वॉच का मॉडल है। तो हमारा दोस्तों यहाँ पे मॉडल है वेव बीट कॉल, यहाँ पे ये वाला मॉडल हमने यहाँ पे सर्च किया दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। तो सिंपल से इस पर आप लोगों को टैप करना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कुछ समय तक वेट करना है और यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे हमारा मॉडल आ चुका है स्मार्ट वॉच का। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे आप लोग एक जरूर चेक कर लो कि आपका स्मार्ट वॉच जो है वो रनिंग कंडीशन में है या नहीं, मतलब चालू है या नहीं। अगर चालू नहीं रहेगा तो कनेक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा रनिंग कंडीशन में चालू है, तो यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। तो हम लोग सिंपल से इस वाले यहाँ पे टैप कर देंगे। इस पर टैप करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो पेयरिंग का ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग जैसे ही थोड़ा देर वेट करेंगे तो हमारे यहाँ पे पेयर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हैं फाइनली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पेयर हो चुका है, वॉच में भी आ चुका है, पेयरिंग सक्सेसफुल दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। गेट स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा जो है वेट करना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारे और परमिशंस के लिए आएंगे। तो कुछ नहीं दोस्तों, सिंपल से आप लोगों को यहाँ पे कंटिन्यू टू होम पेज पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो होम पेज पे पहुँच जाओगे इस एप्लीकेशन पे। अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे चेक करना कि आपका कनेक्टेड है नहीं। यहाँ पे ऊपर में दोस्तों आप लोग देख सकते हो कनेक्टेड बता रहा है। यहाँ पे देख सकते हो ब्लूटूथ कॉलिंग भी यहाँ पे आपका कनेक्टेड बता रहा है, इसका मतलब प्रॉपर तरीके से कनेक्ट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग जो माई वॉच पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारा यहाँ पे जो सेटिंग्स वगैरह है जो आप लोग यहाँ से मिनिमाइज कर सकते हो, सारा चीज़ आप लोग सेटअप कर सकते हो। दोस्तों अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड जानकारी चाहिए पूरा एप्लीकेशन से सेटअप से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हो। अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोग सिंपल से ब्लूटूथ कॉलिंग पे टैप करना है और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो कॉल नोटिफिकेशन आपका डिसेबल है, तो यहाँ पे सिंपल से इस पर टैप करना है और यहाँ पे कॉल नोटिफिकेशन जो जितना सारा भी यहाँ पे परमिशन है सभी परमिशन का आप लोगों को चालू कर लेना। जैसे चालू करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे ढूंढना है जो बोट क्रैस्ट एप्लीकेशन जो आपने इंस्टॉल किया था वो एप्लीकेशन को ढूंढना है। उस एप्लीकेशन पे टैप करके दोस्तों इस एप्लीकेशन को जो है सारा नोटिफिकेशन का जो परमिशन है उसको अलाउ करना है। तो उसके लिए यहाँ से इस तरीके से अलाउ के ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा जो है वेट करना पड़ सकता है जब तक ये जो है यहाँ पे कंप्लीट नहीं होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसका टिक कर लेना और ओके पे प्रेस करना है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन चालू हो चुका है। अभी बैक आएंगे और देख सकते हो दोस्तों ये एप्लीकेशन हमारा ऊपर आ चुका है, बोट क्रेस्ट जो एप्लीकेशन वो ऊपर आ चुका है। तो दोस्तों फिर से बैक आएंगे और इसी तरीके से अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे सारा का सारा जो भी नोटिफिकेशन है दोस्तों वो सारा का सारा नोटिफिकेशन से यहाँ पे चालू कर लेंगे। चाहे आपको व्हाट्सअप का चालू करना हो, फेसबुक का करना हो, जीमेल का करना हो, यहाँ पे जो भी करना हो करके यहाँ पे दोस्तों आप लोग सेव चेंज पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ से क्या होगा कि आपका सारा नोटिफिकेशन चालू हो चुका है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को नीचे आ जाना है, यहाँ पे देख सकते हो अलार्म वगैरह भी सेट कर सकते हो, यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। और दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग सेटिंग्स पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग जो है अपने वॉच को पूरा का पूरा कंट्रोल कर सकते हो, डीएनडी लगा सकते हो, टाइम फॉर्मेट आप लोग यहाँ पे रख सकते हो, बारह घंटा चौबीस घंटा जो भी रखना है। उसके बाद दोस्तों और भी यहाँ पे क्विक रिप्लाई का ऑप्शन काफ़ी सारा है। मतलब दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सारा जो है सेटअप आप लोग अपने अनुसार कर सकते हो। दोस्तों मैंने आप लोगों को इस वीडियो में सारा चीज़ बता दिया कि आप लोग किस तरीके से आप अपने स्मार्ट वॉच को आप अपने फ़ोन के साथ उसको किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लेके आते रहता हूँ, जो कि आप लोग देख के बहुत कुछ सीख सकते हो। तो दोस्तों thanks for watching mobile Wala Zone.